दिखिए ऐसे अभी बहुत सारे pensioners हैं जो 2006 से पहले आये हैं अभी भी उनको पुराना pension ही दिया जा रहा है और मैं इसको आपको एक practical example के साथ समझाने वाला हूँ और जैसा कि आपको बताए कि हमेशा हमारी यही कोसिस होती है कि आपके साथ सही और सठीक जानकारी शेयर करें इसलिए अभी तक अगर आपने एटिएच इंडिया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए ऐसे लेटेस्ट इंफोमिशन आपको हमेशा मिलते रहे और हम हर टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से कवर कर करते हैं कि जैसे कि अगर आपके अक्टूबर के पेंशन को मैसेश को लेकर के हैं या आपका लाइफ सेटिफिकेट का ड्यू डेट चेक करना हो जो रिटायर हो गये उन पेंशनर का 15 साल तक पैसा काटा गया है क्या है वो पुरा मामला अब पेंशनर को नेक्स रेंक के पे पोरेट करना हो लाइफ सेटिफिकेट को अपडेट करना हो सब कुछ हम आपको प्रैक्टिकली बताते हैं इसलिए मेक शूर रहे कि आप एटीएच इंडिया चैनल के साथ बने हुए जिन्होंने हमें सुरू से सब्सक्राइब किया हुए उन्हें पता है और वह खुद इस उससे आप समझें कि बहुत सारे हवलदार रेंग को औरेडी नैप शुदार की पेंशन नहीं मिल रही है और यह बात ना बिलकुल सही है जिन रेंग को औरेडी औरेडी की उपाधी मिली हुए अब जरह आप इमेजिन कीजिए इस्पेशली यह मैं बात उनके लिए कर रहा और आप यह बात हमेशा ध्यान रहें कि जिन पेंशनर को औरेडी नैप औरेडी क्या मतलब लाइक का टैग लग गया उनको उपाधी मिल गया तो उनको औरेडी नैप सुदार का ही पेंशन मिलेगा उनको हवलदार का पेंशन नहीं मिलेगा लेकिन उनको हवलदार का में इसको सुधारना वैसे अगर आप चाहें तो अपने रिकॉर्ड को भी कॉंटेक्ट कर सकते हैं चले मैं एक बार आपको बता दो देखें यह एक्चुली जो मैंने बताया को अभी भी हवलदार रेंग का पुराना फेंशन दिया जा रहा है जबकि उनको मिलना चाहिए और नाप शुदार का पेंशन अब देखिए उनको पेंशन हवलदार की दी जा रही है अगर आप भी ऐसा प्रॉब्लम से कर रहे हैं तो आपको पेंशन डिसवर्सिंग एजनसी से हलाकि आप चाहें तो अपने रिकॉर्ड को भी कॉंटेक्ट कर सकते हलाकि रिकॉर्ड इसमें ज्यादा लेकिन आपको अपने रिकॉर्ड को भी बताना चाहिए मेरे हिसाब से क्योंकि यह रिकॉर्ड का भी मामला है हलाकि देखिए कहा तो यहीं जाता है कि पेंशन डिस वर्सिंग अजेंसी को तो कॉंटेक्ट कीजिए कीजिए क्योंकि पेंशन वही डिस्ट्रिब्यूट कर रहे हैं साथ ही साथ आप अपने रिकॉर्ड को भी कॉंटेक्ट करें कि जब आपको ऑल्रेडी ऑन्रेडी की उपाधरी टैग मिला हुआ है तो फिर उनको हवलदार रैं आपको वापस किया जाएगा एरियर के रूप में तो इसलिए यहां पर जरूरत क्या है आपको थोड़ा सा जागरुक होना पड़ेगा और आपको इसके लिए फाइट करना पड़ेगा और देखिए हमारा एक वाटसेप ग्रूप है और टेलीग्राम ग्रूप भी है तो हो चलदार रहें का ही परिश लेन तो ऐसे प्रॉब्लम फेस करते हैं तो आभी के टाइम पर क्या है और कि हमारे पूरे इंडिया में बहुत सारे ऐसे और ईजटेशन एंग्षमेंके वेलफैर और जो एक सर्विसमेंर के लिए सच में दील से काम करते हैं और वह जो दिल से का करें ना उनको मेरा दिल से सैल्यूट भी है क्योंकि वह सच में समाज के लिए अच्छा काम करें हर एक स्टेट में ऐसे एक सर्विसमेन के वेलफेर बने हुए हैं तो हम क्या करते हैं कि जिस भी स्टेट से आपका इस तरीके का कंफ्यूजन रहता या इस तरीके का कंप्लेन रहता और आपकी कोई सुनवाई नहीं कर रहा तो हम एक सर्विसमेन वेलफेर ग्रुप को जुड़े हुए हैं और यह वीडियो देख रहे हैं तो आप हमें कॉंटेक्ट कीजिएगा हम आपका पूरा एक प्रोपर एक साइटी उनकी help करेंगे और उनको free of cost service देंगे और आप देखिए अगर बहुत सारे case में जैसे especially national increment के case में मैंने आपको बताया था कि आपको advocate भी hire करना पर सकता है तो जाइन सी बात है कि अगर कुछ advocate hire करते तो वहां पर आपके पैसे भी खर्चोंगे अब जब मामला court में चला जाएगा तो आपको बता है कि court में एक दिन में result नहीं आता आपको बार-बार hiring पर जाना पड़ेगा उसकी सुनवाई होगी फिर आपको next date मिलेगा और इस तरीके से यह steps आगे बढ़ते रहते हैं तो वहां पर आपका expense भी होगा तो आप चाहे तो court में case कर सकते हैं उसका भी हमने सारा प्रकिरिया आपने पहले के वीडियो में बताया हुआ है दूसरा step यह है कि आप ex-servicemen welfare जो ऐसे organization है जो ऐसे groups हैं उनकी साथ मिलिए उनको अपना तकली कोई update आएगा तो हम तो आप तक पहुचाएंगी लेकिन अगर आपका भी कोई complain हो किसी टाइप का अगर आप समस्या face कर रहे है तो आप हमें contact कर सके तो conclusion फिलाल यही है इस topic का कि 2006 से पहले आये pensioners को especially हवलदार rank को जिनको honorary का tag मिला हुए है और वो उनको honorary nap सुदार का pension नह के साथ भी जरूर जड़े और वहां पर अपना समस्या बता है 110% में आपको दावा कर रहा हूं कि अगर आपका honorary का tag लगा हुए और अभी भी आपको हवलदार rank का pension मिल रहा है आपका pension बढ़ जाएगा और आपको पुराना area जब से आपको नहीं मिला वह पूरा की पूरा उनको area देना पड़ेगा और इसका प्रूफ भी हमने अपने पहले के वीडियो में आपको दिखाएगा कि किस तरीके से हवलदार rank का pensioner जो है वह अपना पूरा पैसा निकालता है area के मादियम से एक court case करके तो यह सारी चीज़े आप कर सकते यह तीन चीज़े अगर अभी इसकी जन बलाज उठाएंगे तभी जा कर कि उससपे चीजे सही हो सकती है कहने का मतलब बस सिंपल सा इतना है कि जो गलतई और वही वह रोपी टू में होता है और यहीं हम देखते आ रहा है वह रोपी 3 में भी हो रहा है आने वाले टाइम पर यह गलतिया ऐसे ही होते रहे नहीं होगा तो उसको नया pension कैसे मिलेगा बढ़ा हुआ pension कैसे मिलेगा क्योंकि नियम तो यही कहता है कि पुराने अगर आपके पास PPO है तो उसी PPO के कोई opinion हो व्यूज हो सब हमारे साथ जरूर अपडेट किया कीजिए ताकि हम मिल करके समाज के लिए कुछ अच्छा काम कर सके एनिवे अब आते हैं अपने इस पर्स पेंशन पोडल को चलाना आई होब कि सारे कि सारे पेंशन को आता होगा जो हमारे सब्सक्राइबर है क्योंक ने बता रखा है इस पर्स पेंशन पोडल में जब लॉग इन करेंगे ओटीपी आता है ओटीपी के बाद अपना माई डोकुमेंट्स वगेरा सब जा करके आप चेक कर सकते हैं खुद से इंप्लीमेंट किजिए खुद से ऑपरेट करने की कोसिस किजिए आपको सब कुछ आशान लगेगा और जो हमारे बहुत पुराने पेंशनर्स हैं जो इवन स्मार्ट मूबैल फोन यूज भी नहीं करते तो वह जाहिर सी बात है कैसे लॉग इन करेंगे तो मैं उनको हमेंसे यही रिकॉमेंट करता हूँ कि आप अपने घर में किसी बच्चे को बोलिए वह के लिए operate करेंगा मतलब कहने का मतलब यह कि अगर सरकार पर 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 хочется लेकर करके आ गई है तो ना चाहते हुए भी हमें सीखना चाहिए अभी ते कि बहुत चाहिए हमने करके कहते कहते हैं यह ऐसा बहुत बक्वास है इसा नहीं लाना चाहिई अब क्या कर अब चुकि यह आ तो यह सब कमी है अब कमियां गिनाएंगे तो बहुत लंबी हो जाएगी तो हमें वहां तक नहीं जाना हमें बस यह कहना है कि भाई आ गया है तो इसे अच्छे से सीख लेते ऑपरेट कर लेते सबसे जरूरी चीज कि हमारा पेंशन हमारे पास continue बना रहे इसके लिए जीवन पर्मान पत्र सही टाइम से भड़ जिनका अक्टूबर में डिट है अक्टूबर में भड़ लीजेगा जिनका नवंबर है नवंबर में जिनका दिसंबर अपना डिव डेट कैसे चेक करेंगे चले मैं फड़ा फटचा आपको बता दो वैसे जो पुराने सब्सक्राइबर और उनको आगे देखने की जुरूत है क्योंकि हमने बता रखा है अब यह एलोट मैसेज आता है ना यहां क्लिक हेर पर क्लिक किजिए यहां पर अपना बैंक एकांट नंबर डाला और यहां पर आप अपना परसनल नंबर डाल दीजिए जो भी आपका आइसी रेजिमेंटल दीपिएफ नंबर है और जो कैप्चा को डूपर में दिख रहा है ना वही चीज आपको यहां पर डालना होता है यह देखे हमने डाल दिया सर्च बटन पर क्लिक करेंगे इंफोमिशन सही रहीगी तो यह डिटेल आ दाएगा और अभी दिखे हमारा डिव डेट 31 होती है और एक दिन के अंदर अगर आपने सही इंफोमिशन बढ़ा है तो आपका यहां पर लाइफ से चेक कर सकते हैं बड़ा ही सिंपल इस्टेप है तो आप खुद से परफॉर्म कीजिए फिर भी अगर कोई क्वेशन आए कोई क्वेरी तो कुछ पूछना हो आप नीच इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए सलाम दोहर रखनाम श्रस्त्रिय अगाल कीप वोचिंग कीप स्माइलिंग अपना और अपने साथ सब का ख्याल रखे जै हिंद वंदेवात्रम